अस्सलाम अलेकॉम, वेलकम बैक टू माई योटूब फैमिली, कैसे आप सब उमीद करता हूँ, आप सो खेरियत से होंगे, हमारी आज की वीडियो में इस फैंसी कमीज को कटिंग करने का तरीका सीखेंगे, यहाँ पर यह आप देख सकते हैं, यह इसका बैक पार्ट है, और यह आप देखें, यह इसके बाजू है, यह एक बाजू है, और यह दूसरा बाजू है, बाजूं पर भी आप देख सकते हैं, इसके काम बना हुए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह इसकी शमीज है, शमीज इसकी रेश्मी मलाई कपड़े में है, शमीज को दो तह लगा के यहां पर हम इसका सेंटर पॉइंट बना लेंगे सेंटर पॉइंट बना के यहां पर हम आइरन कर लेंगे शमीज के पूरे कपड़े को हम इसी तरह आइरन कर लेंगे फैंसी कमीज की कटिंग करने का यह बहुत यह असान तरीका है जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वीडियो को आपने पूरा देखने हैं वीडियो आपने स्किप नहीं करनी वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को आपने लाइक जरूर करने हैं आप वीडियो देखें वीडियो अच्छी लगे तो उसके बाद लाइक करने और हाँ जब वीडियो को लाइक करेंगे तो चैनल सब्क्राइब करना तो बनता है फिर आपने चैनल भी सब्क्राइब करना है चैनल को सब्क्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी हम इस तरह की अच्छे अच्छी वीडियोस अप्लोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले जी तो फैंसी कमीज की शमीज का सेंटर पॉइंट बन चुका है आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको चार तेह में रखा है यह फ्रन्ट और बैक दोनों की शमीज का कपड़ा है सबसे पहले यहाँ पर हम शमीज के दामन को नीचे से कट करके सीधा कर लेंगे दामन की कटिंग करने के बाद यहाँ पर हम दामन के लिए नाप ले लेंगे 28 इस इंच का दामन इसका रखना है तो हम यहाँ पर 14 इंच पर निशान लगाएंगे यह 14 इंच पर निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे जी तो दामन से उपर लंबाई का निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे 15 इंच का शोल्डर रखने हैं तो यहाँ पर हम 8 इंच पर निशान लगाएंगे आठ इंच का निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम शोल्डर से एक इंच डाउन रखकर एक निशान लगाएंगे यहाँ पर निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम आर मॉल के लिए निशान लगाएंगे 9 इंच पर 9 इंच का आर मोल रखके यहां पर हम इंची टैप को नीचे की तरफ लेके जाएंगे और 13 इंच पर हिप के लिए निशान लगाएंगे हिप का निशान लगाने के बाद यहां पर हम 6 इंच पर निशान लगाएंगे यहां पर स्टेड आठ इंच पर एक निशान लगाएंगे 24 इंच चेस्ट है कमीज की तो यहां पर हम 12 इंच पर निशान लगाएंगे कमर इसकी 22 इंच है तो यहां पर हम 11 इंच पर निशान लगाएंगे हिप इसकी 26 इंज रखनी है तो यहाँ पर हम क्रास 13 इंज पर निशान लगाएंगे जी तो शोल्डर से आप दे सकते हैं एक हमारा 9 इंज पर निशान है दूसरा साधे 15 इंज पर और तिसरा 22 इंज पर अभी यहाँ पर हम सकेल के साथ दामन का सीधा निशान लगा लेंगे दामन के लिए निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम साइड चौक के लिए सीधा निशान लगा लेंगे साइड चोग कर निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम स्केल के साथ फिटिंग कर निशान लगा लेंगे फिटिंग के लिए शेब में निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम आर मोल के लिए सीधर निशान लगा लेंगे सकेल को क्रॉस रखते हुए एक इंच के गैप पर एक और निशान लगा लेंगे आर्मोल का निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम शोल्डर के लिए सीधा निशान लगाएंगे दानिशान लगाने के बाद यहाँ पर हम क्रॉस में डौन रखते वे निशान लगाएंगे शोल्डर का निशान लगाने के बाद यहां पर हम आरमोल की गुलाई का निशान लगा लेंगे जी तो आरमोल की गुलाई के लिए निशान लगाने के साथ ही हमारे कमेज के पूरे निशान लग चुके हैं अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे पहले हम यहाँ पर फ्रंट आर्मोल की गुलाई की कटिंग करेंगे फ्रंट के बाद अभी हम बैक आर्मोल की गुलाई की कटिंग करेंगे आर्मोल की कटिंग करते ही हम साइड फेटिंग की भी कटिंग करते जाएंगे अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल तेम उरतार एक स्टिच को लाजमी सब्क्राइब करें जी तो फ्रन्ट और बैक दोनों की शमीज कटिंग हो चुकी आप देख सकते हैं पर हम कट्स लगा लेंगे फ्रन्ट और बैक शमीज की कटिंग करने के बाद यह आप देख सकते हैं यह कमीज का फ्रन्ट है अभी हम शमीज के फ्रन्ट को कमीज के फ्रन्ट के उपर रखकर कमीज की कटिंग करेंगे पहले शमीज कटिंग करके पिर बाद में कमीज कटिंग करने का ये बहुत ही असान तरीक है आप भी इस तरह ट्राइ कर सकते हैं आपको इजी लगेगा यहाँ पर हम फ्रेंट का सेंटर कर लेंगे सेंटर करते वे काम के साथ काम को मिला लेंगे इस तरह अच्छी तरह चेक करके यहाँ पर हम पहले कामेंट पिन लगा लेंगे जी तो इस तरह फ्रेंट का सेंटर करके कामेंट पिन लगा लिए आप दे सकते हैं यहाँ पर हम शमीज का फ्रेंट लेंगे शमीज के फरंट को कमीज के फरंट के उपर बिचा देंगे शमीज के दामन को कमीज के दामन से दो इंच चोटा काटा है जब इसको फोल्ड करेंगे तो ये टोटल तीन इंच का गैब आ जाएगा अब हम कमीज के फरंट की कटिंग कर लेंगे जैसा कि आपने फिटिंग में देख लिया है कि ये काफी हैवी साइज है तो इसके साइडों में से कोई कपड़ा नहीं बचने वाला बिल्कुल ये पूरा पूरा आजाएगा ये फैंसी सूट हमारा शेफून के कपड़े में है तो शेफून के कपड़े का जो अर्ज होता है वो बहुत चोटा होता है जी तो इसके साइड ही फैंसी कमीज का फ्रंट भी कटिंग हो चुका है आप देख सकते हैं यहां पर हम कट्स लगा लेंगे फ्रंट कटिंग करने के बाद यहां पर हम बैक को भी सेम इसी तरह कटिंग कर लेंगे यह आप देख सकते हैं बैक इसके दामन पर काम बना होगा है तो यहां पर हम बैक को अच्छी तरह यहां पर सीधा कर लेंगे कपड़े को क्योंकि पहले भी इसका अर्ज बहुत काम है आप देख सकते हैं यहां पर हम बैक का सेंटर कर लेंगे बैक के सेंटर की यहां पर हम करीश बिठा लेंगे करीश बिठाने के बाद यहां पर हम शमीज के बैक को कमीज के बैक के उपर रखेंगे और यहां पर हम चेस्ट में चोटा सा जोड लगाएंगे डबल कपड़े का इस तरह कपड़े को फोल्ड करके रखेंगे और कॉमन पिन लगा लेंगे जी तो यहां पर बैक कमीज के लंबाई को चेक कर लेंगे बैक कमीज के लंबाई को फ्रंट कमीज के लंबाई के मताबिक रख कर बैक की कटिंग कर लेंगे चेस्ट से नीचे हम कमीज के कपड़े को कटिंग में कवर करेंगे क्योंकि कमीज के साइड जौक में काफी मर्जन था तो यहां पर हम उसको हाफ इंच कट करते जाएंगे इसके साथ ही बैक कमीज की भी कटिंग हो चुके अभी हम बाजू की कटिंग कर लेंगे यहाँ पर हम बाजू के काम के साथ काम मिलाकर दोनों बाजूओं को अलग कट कर लेंगे बाजूओं को अलग करने के बाद इनका अलग सेंटर बना लेंगे सेंटर बनाने के बाद यहाँ पर हम इसको एक दूसरे के उपर रखेंगे बाजू को एक दूसरे के उपर रखने के बाद यहां पर हम कमेंट पिने लगा लेंगे बाजू को पिन अप करने के बाद यहां पर हम शमीज के लिए कपड़ा लेंगे और यहां पर इसको सीधा कर लेंगे ये शमीज का कपड़ा चार तैम है तो इसको हम यहां पर बाजों के उपर रखेंगे और अभी हम यहां पर बाजों की लंबाई का निशान लगा लेंगे 19 इंच के बाजों रखने हैं तो यहां पर हम 20 इंच पर निशान लगाएंगे यह निशान लगाने के साथ ही यहां पर हम 4 इंच पर एक और निशान लगाएंगे यहां पर अभी हम आर मॉल की चोड़ाई कर निशान लगा लेंगे 9 इंच सीधा आर मॉल की चोड़ाई कर निशान लगाने के बाद यहां पर हम बाजों को आगे से 8 इंच रख कर निशान लगाएंगे 8 इंच पर निशान लगाने के बाद यहां पर हम सीधा 9 इंच पर एक निशान लगाएंगे यह बाजों हम बैल बाटम शेप में कटिंग करने वाले हैं यहां पर हम साथ इंच पर रख कर निशान लगाएंगे जी तो यहां पर हम बेल बर्टम शेप कर निशान लगा लेंगे जी तो बेल बटम बाजों की शेप का निशान लग चुका है आप देसकते हैं अभी हमारे बाजो कटिंग के लिए रेडी यहां पर हम कटिंग कर लेंगे जी तो बाजों की कटिंग हो चुके आप देसकते हैं यहां पर हम बाजों की आरमल की फरंट की गुलाई की कटिंग कर लेंगे इसके साथ यह बाजों भी कटिंग हो चुके आप देख सकते हैं बैल बटम शेप में कटिंग हुए हैं बाजों हमारे और ये फैंसी कमेज की कटिंग लुक भी आप देख सकते हैं मुझे पूरी उमीद है स्टेप बे स्टेप कमेज कटिंग करने का ये बहुत ही असान तरीका आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें मिलेंगे अगली वीडियो में